पिछले वाले वीडियो में हम लोग ने ओन ग्रीड सोलर सिस्टम के बारे में देखा था तो आज के इस वीडियो में जो हम लोग ओफ ग्रीड सोलर सिस्टम के बारे में देखेंगे तो जो हमारे off-grid solar system होते हैं उनमें जो है कौन-कौन से component लगे होते हैं जो हमारे off-grid solar system होते हैं उसमें जो है आपके solar panels, आपके solar charge controller और इसमें जो है आपके batteries भी लगे होते हैं और साथी साथ जो है आपके solar inverter लगे होते हैं तो चलिए देखते हैं ये जो हमारा off-grid solar system है वो कैसे काम करता है जैसा कि हम जानते हैं जब सुरी की किरने जब हमारे solar panels पे पड़ती है तो हमारा क्या होता है DC power जो है generate होता है या DC power हमारे कहां पर जाता है solar charge controller पे जाता है और उसके बाद क्या होता है वहां से आपका जो output निकलती है DC power वो हमारे batteries में store होते हैं और साथी साथ ये DC power जो है inverter के दोरा जो है AC में convert कर दिया जाता है और उसके साथी साथ जो हमारे घर के load जो fan, bulb, टीवी वगरे लगे होते हैं उसका जो हम लोग utilize कर पाते हैं अब अगर हम बात करें कि ये जो हमारे solar charge controller लगे हैं इसका काम क्या होता है तो basically जो हमारे solar charge controller होते हैं वो हमारे battery को over charging और damage होने से बचाती है कहने का मतलब जो हमारे solar batteries DC power को receive कर रही है उस DC power को regulate करने का काम जो हमारा solar charge controller करता है पिछले वाले वीडियोज में हम लोगों ने देखा था जो हमारे on grid solar system होते थे वहाँ पर क्या होता था जो हमारे extra power generate होती थी उसे हम लोग क्या करते थे हम अपने grid को जो है feed कर देते थे उसे भेज देते थे जिसके वाज़े से हमारा काफी हद तक electricity का saving हो जाता था बट अगर हम बात करें off grid solar system में यहाँ पर जो हमारी extra power जो generate होती है वो हमारी क्या हो जाती वेस्ट हो जाती है तो इसे जो हम लोग अच्छे समझने के लिए example के तुरू हम लोग समझते हैं अगर सपोज हमारे घर में 1000 watt का off grid solar system लगे हैं और सपोज हमारे घर का जो load है वो 500 watt है अगर सपोज दिन के समय हमारे solar panels 1000 watt जो है power generate कर रही है तो जब हमारी solar panel 1000 watt power generate कर रही होगी तो उस time जो है इस 1000 watt power में से 500 watt तो हमारे घर की load की और जाएगा जब हमारे घर के 500 watt जो है fully operate हो रहे होंगे और बचे 500 watt power जो हमारे battery की और जाएगा कहने का मतलब उस time हमारे battery जो है 500 watt power की rate से जो है charge हो रहे होंगे लेकिन कुछ घंटों के बाद होगा क्या हमारा जब हमारी battery fully charge हो जाएगी तो ये जो हमारी 500 वाट की पावर जो बैल्टी की ओर जा रही थी अब वह टोटली वेस्ट हो जाएगी क्योंकि ये 500 वाट की पावर जो है आपकी बैल्टी तक भी नहीं जाएगी तो इस ओफ ग्रीज सिस्टम का यह सबसे बड़ा डिस अडवांटेज है अगर हम जो है एक और डिस अडवांटेज की बात करें अब सपोज अगर सोलर पैनल पावर जनरेट नहीं करें जैसा जो है आपका रात के समय होता है तो उस टैम होता है क्या है हमारा ये जो हमारा इन्वर्टर है वह हमारे लोड को बैटरी के उपर डाल देगा कहने का मतलब जब सोलर पैनल काम करना बंद करेगा तो जो हमारे घर का लोड होगा वह बैटरी के थ्रू जो है कनेक्ट हो जाएगा और जब हमारा घर का लोड बैटरी के साथ connect होगा तो जो हमारा grid से supply आ रही है ये automatic क्या हो जाएगी कट हो जाएगी और हमारे घर का लोड जो है कुछ घंटों के लिए बैटरी से चलेगी तब तक चलेगी जब तक हमारा बैटरी डिस्चार्ज ना हो जाए और जैसी हमारी बैटरी डिस्चार्ज होगी तो हमारा connection जो है वा grid से हो जाएगी और जैसी हमारा supply जो है grid से आने लगेगी तो उससे हमारा घर का लोड भी चलेगा और हमारी बैटरी भी जो है चार्ज होने लगेगी और जो हमारी बैटरी होते है उस एक बैटरी को चार्ज होने में लगबग 8 से 10 घंटे जो है लग जाते हैं और इस एक बैटरी को चार्ज होने में हमारा धाई यूनिट से 3 यूनिट का बिजली का खर्च हो जाता है कहने का मतलब इस ओफ ग्रीड सोलर सिस्टम को यूज करने से हमारा बिजली का बिल कम नहीं होता है और तीसरा डिसड़वांटेज यह है कि जैसा कि हम जानते हैं ओफ ग्रीड सोलर सिस्टम में बैटरी यूज होते हैं और यह जो हमारी बैटरी होती है उसकी सैकल होती है और इसका सैकल एप्रोक्सिमेट जो है 800 से 1000 सैकल होती है एक सैकल कहने का मतलब जब हमारी बैटरी एक बार चार्ज होगी और एक बार हमारी डिस्चार्ज होगी तो उसी तरीके से जो है 800 सैकल का मतलब होती है हमारी बैटरी 800 बार चार्ज और डिस्चार्ज होगी इसके बाद बैटरी के लाइब कम हो जाते है और हमारा मेंटेनेंस भी काफी बढ़ जाता है मैं उमीद करता हूँ आपको ऑफ ग्रीड सोलर सिस्टम के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा जो लोग ऑन ग्रीड सोलर सिस्टम के बारे में नहीं जानते हैं या उन लोगों ने वीडियो नहीं देखा है आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं इसका लिंक मैं डिस्क्रिशन में जो है दे दूँगा थैंक यू पर वाचिंग मैं वीडियो जो गुद लुद लुख और वे नहीं जो